तो हाई दिस इस प्रभात रंजरो आज की इस वीडियो में रिव्यू कर रहा हूंगे एनाइटी मनीपूर नेशनल इंस्टिट अफ टेक्नोलजी मनीपूर की तो एनाइटी मनीपूर हमारे इंफाल मनीपूर में स्थेद एक गवर्मेंट इंजिनेरिंग कॉलेज है जिसकी स प्लेस्मेंट, एडविशन प्रोसेस, कट ओफ, फी स्ट्रक्चर बहुत फिकली डिसकास करने के बार आराम से इतमिनान से कॉलेज एंड होस्टर लाइफ डिसकास कर रहे होंगे तो स्टार्ट कर ले प्लेस्मेंट के साथ तो एनाइटी मनीपूर ने बहुत कुछ डेटा अफिशली नहीं बता रखा है बट फिर भी हमने इधर उधर से जुगार करने की कोशिस की है तो सबसे पहले अगर अफिशल डेटा की बात करें तो 2022 में हाईएस पैकेज 47 LPA और एवरेज पैकेज 9.7 LPA, 2021 का एवरेज पैकेज 8.7 LPA और 2020 में 6 LPA यानि कि एवरेज पैकेज काफी तेजी से बढ़ रही है in short placements काफी तेजी से बढ़ रहे है तो अब अपने unofficial data की सुरुआत करते हैं पहले placement percentage के साथ तो computer science में 100% electronics में 100% electrical में 85% mechanical में 80% और civil में काफी कम 5-10% बताया जा रहा है अभी इन्होंने online ऐसा लिख रखा है बट फिर भी अब मैं तो exactly बता न 12.5 LPA, civil में 5 LPA, mechanical में 7 LPA और electrical and electronics की हमारे पास data नहीं है हाइस package की बात कर ले तो computer science में 47 LPA, civil में 7 LPA, mechanical में 21 और again electrical और फिर electronics की data हमारे पास नहीं है lowest package की बात कर ले तो computer science में 5 LPA, civil में 3.5 LPA, mechanical में 5 LPA, again हमारे पास electronics और electrical का data नहीं है electronics और electrical का हमारे पास सिर्फ placement percentage है मैंने screenshot लगा दिया है वहाँ से आप देख सकते हो तो overall अगर हम placement percentage की बात कर ले तो 70% रहा है और average overall package मैंने बता ही दिया 9.7 LPA 2022 का तो अगर इनके परिस्थितियों को ध्यान में रखे तो placement काफी बढ़िया क्योंकि सबसे पहली बात 2010 में नया नया college खुला है उपर से North Eastern NIT और North Eastern NIT में भी connectivity की काफी दिक्कत है लाइक nearest railway station आपका दीमापूर railway station है 206 km दूर उसके बाद गौहाटी railway station 489 km दूर तो connectivity की दिक्कत आ सकती है पहले आप railway station पे उतरी है फिर एक लंबा चौड़ा बस या टैक्सी का ट्रेवल लीजिए और अगर बात कर ले एरपोर्ट की तो वहाँ थोड़ी सी बढ़िया बात है अगर मैं धंग से प्रोड़ाउंस कर पा रहा हूं तो सिर्फ और सिर्फ 11 किलोमेटर दूर तो एरपोर्ट तो बढ़िया है बट railway station काफी दूर है जो कि हमारा major source of transportation हो रहा होता है तो यही सारी चीज़ है अगर हम बात कर ले एडमिसन प्रोसेस की तो हर एडाइडी की तरह सबसे पहले आपको जैमेंस का एक्जाम देना और जैम तो 3,2425 रैंक पर close हुआ था यानि ही general student होते हुए भी अगर आप gender neutral हो तो भी यहाँ पर आपको computer science बड़े आराम से मिल जाती है बट हम बात कर ले किस location में situated है तो उधर इतना जादा engineering का crazy है ही नहीं अगर हम बात कर ले other state की तो वहाँ computer science बंद हुआ राउंड 6 में 29,644 for general student gender neutral category 2023 की मैं cutoff बता रहा हूं तो other state वालों के लिए तो as usual cutoff competition काफी ज्यादा रह नहीं वादा है पर home state के लिए admission लेना काफी असान है आपर अब अगर आपको हर round हर category हर year का cutoff चाहिए तो आप college प्रविस्ट के वेब्चेट पर विजिट कर सकते हो अगर हम बात कर ले फी श्ट्रक्चर की तो आपके सामने detailed institute fee, tuition fee, hostel and mess fee का screenshot लगा हुआ है हर NIT की दर आपका tuition fee 62,500 पर सेमेश्टर रहने वाला है अगर आप SCST candidate हो तो college tuition fee नहीं लग रहा होगा बड़ बाकी सारे fee लग रहे होंगे अगर आप OBC General Candidate और एक लाग से नीचे का income certificate जमा करते हो आपके लिभी call tuition fee नहीं है बड़ बाकी सारे fee लग रहे होंगे OBC General Candidate एक से पांच लाग के बिच का income certificate जमा करते हो आपका tuition fee two-third माप रहने वाला है बड़ बाकी सारे fee लग रहे होंगे बड़ अगर आपका पूरा tuition fee छूट रहा है उस case में आपका पूरा चार सल का BTEK fee सिर्फ और सिर्फ 2,62,000 में होने वाला है हाँ हर सल थोड़ा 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 fee बढ़ता है बड़ फिर भी आप 3,000,000 तक मान कर चल लीजिए अगर आपका fee waiver मिल रहा है पूरा बड़ अगर कोई fee waiver नहीं है तो आप 8,000,000 तक मान कर चल लीजिए यही सारी चीज़े है तो finally हम पहुंचते अपने college and hostel life के अपर तो सबसे पहले तो इसी point के सार्ट करना चाहूंगा कि 341.5 एकर का एक बड़ा campus है बट फिर भी infrastructure limited है क्योंकि just अभी इनोंने कुछ साल पहल नहीं है transportation issue तो है ही है और अगर बात कर ले hostels की तो यहाँ पर दो बात है सबसे पहली बात कि official officially इन्होंने website पर लिख रखा है कि दो boys hostel and one girls hostel है और वहाँ इन्होंने यह भी लिख रखा है कि सभी को hostels मिलना मुस्किल है बट अभी जो latest data students कहीं न कहीं YouTube के comment section में लिख रहे दो girls hostels है और boys hostel को लेकर confusion है कोई दो कोई तीन तो कोई चार बता रहे हैं तो अगर हम मान कर चले कि इनका जो official data अगर old data है update नहीं हुआ है और जो students बता रहे मतलब hostels की संख्या increase हुई है तो इसके हिसाफ सब मान सकते हैं कि सभी को accommodation मिल सकता है क्योंकि number of students इनके पास कम होत है जाना तर लोग इन तरीके के नॉर्थ इसन नाइटी में नहीं जाते हैं बट फिर भी जो जाते हैं उस सबसे अब number of students मुझे sufficient लग रहे हैं मैस की बात कर ले तो proper mess facility नहीं बताए गए ये खाने के quality below average बताए गया है बट अगेर एक ही चीज है कि आपको natural beauty देखने को मिल अगर प्लेस्मेंट्स बढ़िया है क्योंकि एक तो connectivity issue है उपर से North Eastern उपर से 2010 में फिर भी अगर आपको इतना बढ़िया प्लेस्मेंट्स देखने को मिल रहा है उपर से इतने कम cutoff पर भी तो आप अराम से जा सकते हो इस college में बट वही बात है आपको facilities आपको campus college life में compromise करना पड़ेगा laboratories, libraries है बट फिर भी जिस quality के होने चाहिए जिस level पर उसी साब से नहीं है infrastructure में कहने का मतलब बहुत ज्यादा हद तक आपको आप आज की date में compromise करना पड़ेगा student activities होते हैं basic basic activities clubs हैं और fest की बात कर लें तो आउगरी नाम का OUGRI अगर मैं ठीक से पड़ पा रहा हूं तो इनका techno cultural fest होता है ठीक ठाक लेवल पर होता है मतलब enjoy कर लोगे आप college life यहाँ पर थोड़ी बहुत आपकी निकल कर सामने आ रहे होगी वरना campus infrastructure उतना बढ़िया नहीं है नयान है campus है धीरे धीरे construction हो रही है तो यहीं सारी चीजे थी अब आप देख कर जाएए आपको इस college में admission लेना है या फिर नहीं लेना है हाँ एक और चीज बिताए जारी अगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक शिर्ट दिल खोल कर करेंगेगा और अगर कुछ दिल की बाते कुछ मवाद दिल कर बता जीए या पूछ नीओ तो comment section आप ही के लिए तो है, so thank you for watching this video, goodbye, I wish you all the best for future, enjoy your journey